दोस्तों हमारे पास जो कि एक 0.5 HP का मोटर है, ये दोस्तों बहुत ही ओल्ड है। देखो इसका वाइंडिंग नया हुआ है, मैं आपको खोल के भी दिखाऊंगा। यहाँ पे दोस्तों मोटर के अंदर से बहुत ही ज़्यादा ये नॉइज़ निकल रहा है, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा ही आवाज़ निकल रहा है, फालतू का आवाज़। जैसे कि हमें इसका आवाज़ को कम करना है कैसे, या फिर इसका बेरिंग को कैसे चेंज करना है। आवाज़ निकल रहा है यानी दोस्तों इसका बेरिंग का ही फॉल्ट है। तो बेरिंग को दोस्तों आपको कैसे चेंज करना है, एंड इसमें दो बेरिंग रहता है, कौन सा बेरिंग ख़राब है वो भी आपको बताएंगे, कैसे आप पता कर सकते हो कि कौन सा ख़राब है। तो सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक बने रहना। बहुत दोस्तों टिप्स मिलने वाला है इस वीडियो के अंदर, बहुत सारे प्रो टिप्स बोल सकते हो, ऐसे ऐसे बात आपको हम बताएंगे आगे जाके, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों मोटर को हम यहाँ पे डायरेक्ट लगा देते हैं, ठीक है। लगाने दोस्तों मोटर जो कि हमारा चलने लग जाएगा। तो मोटर देख सकते हो जैसे कि चल रहा है, यानी इसका आवाज़ भी आप सुन सकते हो, जो कि बहुत ही ज़्यादा इसका आवाज़ निकल रहा है। तो हम इसको दोस्तों मोटर का एम्पियर भी आपको दिखाते हैं कि मोटर कितना एम्पियर ले रहा है इस वक्त। तो यहाँ पे सिंपल सा दो वायर है, इसके अंदर हम इसको फंसा देते हैं। यहाँ पे देखते हैं एक वायर के अंदर फंसाना है, एम्पियर आपको शो करेगा, जो कि 1.4 एम्पियर ले रहा है फिलहाल। इधर इधर जितना हिलाओगे उतना दोस्तों कम होगा या फिर ज़्यादा होगा। देख सकते हो मैं सबसे पहले ऑफ कर लेता हूँ क्योंकि आवाज़ ही ज़्यादा निकल रहा है इसके अंदर से। सबसे पहले ऑफ कर लिया हूँ। जैसे कि इसके अंदर दोस्तों जैसे वाइंडिंग तो जैसे 0 पॉइंट में आपको बता एम्पियर दिखा दिया हूँ 1 पॉइंट। सबसे पहले इसको फैन को खोलना है। इसके अंदर दोस्तों जैसे कि 1.4 एम्पियर करंट मतलब एम्पियर ले रहा है, मतलब वाइंडिंग ठीक है। अब इसके अंदर से आवाज़ ज़्यादा निकल रहा है, यानी इसके मतलब जो कि इसका बेरिंग ख़राब है। तो बेरिंग को आपको कैसे चेंज करना है, बेरिंग चेंज करने का कितना प्राइस हम लेते हैं, सब बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। एंड बेरिंग चेंज करने के बाद दोस्तों इसका आवाज़ एकदम जीरो साउंड हो जाएगा, मतलब कि ना के बराबर साउंड रहेगा। तो ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको इसके अंदर जो कि बैक साइड में बैक कवर लगा हुआ रहता है, उसको दोस्तों आपको खोलना है इसका बैक कवर। तो फिलहाल इसमें तो नहीं है क्योंकि ये पुराना मोटर यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा जंग लग चुका है। एंड मोटर दोस्तों जैसे जैसे आपका पुराना होता जाता है वैसे वैसे दोस्तों इसका आवाज़ ज़्यादा बढ़ने लग जाता है, यानी उसका बेरिंग खराब हो जाता है तब दोस्तों आवाज़ ज़्यादा देता है। एंड उसके अंदर बेरिंग के अंदर यदि पानी चला जाता है, जो लुब्रिकेट है ना वो खत्म हो जाता है पानी की वजह से, तभी दोस्तों उसका आवाज़ देने लग जाता है। यदि तब आप बोलोगे कि मैं ग्रीस लगाऊंगा तो ग्रीस लगाने के बाद भी उतना साउंड स्मूथ नहीं होगा। तो सिंपल सा दोस्तों इसका जो कि पीछे जो कि कवर खोलना है, इसका फैन रहता है, फैन खोलना है, स्टार्ट तीनों को खोलना और उल्टा करके एक चीज़ आपको एक बार ठोकना है, तो ऑटोमेटिक दोस्तों इस जगह जो कि बाहर निकल आ जाए। तो यहाँ पे दोस्तों वाइंडिंग जो कि नया है, तो अभी दोस्तों इसके अंदर से ज़्यादा ही आवाज़ निकल रहा है। तो क्यों ज़्यादा आवाज़ निकल रहा है, यहाँ पे देख सकते हो इसके अंदर दो बेरिंग है। तो जैसे कि मैं आपको बताया था, एक दोस्तों नीचे है और एक दोस्तों ऊपर है। तो देख सकते हो ऊपर वाला भी नया कंडीशन है, बट उतना नया नहीं है, जो कि बीच में शायद चेंज हुआ होगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो कि इसके अंदर से कोई भी आवाज़ वैसे नहीं निकल रहा है। नीचे वाले के अंदर से दोस्तों जो कि आवाज़ निकल रहा है, यहाँ पे आपको आवाज़ थोड़ा सुनाई दे रहा होगा, मैं इसको थोड़ा आपको सुना देता हूँ इसका आवाज़। एंड यहाँ पे दोस्तों बैकग्राउंड का आवाज़ भी आपको सुनाई दे रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे मोटरसाइकिल वगैरह एनी टाइम चलता रहता है। तो मैं इसका आवाज़ आपको सुनाता हूँ।
देख सकते हो इसका आवाज़ जो कि निकल रहा है। पीछे वाला बेयरिंग दोस्तों सही है, इसके अंदर से कोई भी आवाज़ नहीं, बट आगे वाले के अंदर से थोड़ा आवाज़ है, यानी आगे का बेयरिंग खराब है। एंड और एक चीज़ आप चेक कर सकते हो, इसके चेक मतलब जो कि इसको ऐसे ऐसे अप एंड डाउन कर सकते हो, कितना अप एंड डाउन हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है यानी ये भी खराब है। यानी आगे का वाला भी चेक कर सकते हो, देखते हो कितना ज़्यादा प्ले हो रहा है, यानी दोस्तों आगे का बेयरिंग खराब है। तो आगे का बेयरिंग दोस्तों हमें चेंज करना है। तो सिंपल से आगे का बेयरिंग चेंज करने के लिए यहाँ पे दोस्तों ऊपर इसका 3 नट है, तीनों नट को दोस्तों आपको खोलना है। पहले भी दोस्तों पंप सेट खुला हुआ था, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, ऐसे बीच में एक बार कहीं पे हुआ है, ठीक है, सब काम। यहाँ पे जो कि रेसी बॉन्ड भी लगा हुआ है। अभी दोस्तों हम इसको खोलते हैं। सबसे पहले इसका तीनों नट है, तीनों नट को आपको खोल लेना है। खोलने के बाद दोस्तों इसके अंदर जो कि एम्पेलर निकलेगा, एम्पेलर रहता है। एम्पेलर को दोस्तों इसका आगे का हेड खोल के रिपेयरिंग करना बहुत मुश्किल है। यदि वीडियो को यदि आप नहीं देखोगे ना तो आप खुद नहीं करने में बहुत ज़्यादा ही आपको तकलीफ होगा। यदि आप वीडियो देखोगे तो आपको तकलीफ एकदम जीरो कर देंगे हम ये वीडियो की मदद से। तो सबसे पहले इसका तीनों नट को आपको खोल लेना है। खोलने का दोस्तों इसका जो कवर है, मतलब जो कि हेड है, वो बाहर निकल जाएगा। निकलने का दोस्तों इसके अंदर एम्पेलर है, एम्पेलर को खोलना है। खोलने का इसका वाटर सील लगा हुआ है और वाटर सील को भी खोलना है। ये दोनों को यदि खोल लियो तो आप बेयरिंग को ईजिली आप चेंज कर पाओगे। तो चलिए इसका तीनों नट को हम खोल लेते हैं। सिंपल से दोस्तों मोटर का जो कि तीनों नट हमने खोल दिया। खोलने का दोस्तों इधर से जब ठोकोगे तो ऑटोमेटिक दोस्तों बाहर आ जाएगा, ठीक है। सो सिंपल सा बाहर आ चुका है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो कि इसका एम्पेलर है, तो एम्पेलर जो कि सबसे पहले घिस रहा था, तो एम्पेलर की भी थोड़ा आवाज़ हो सकता है, बट इसके अंदर प्ले हो रहा है, यानी दोस्तों जो कि बेयरिंग का ही फॉल्ट है, तो हमें बेयरिंग चेंज करना ही होगा। तो बेयरिंग चेंज करने के लिए दोस्तों सिंपल सा इसको ऐसे एक हाथ में पकड़िए। पकड़ने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो इसका नट है इसको आपको खोलना है, थोड़ा अच्छे से खोलो भाई इसको दोस्तों आपको खोलना है, जो कि 13 नंबर रेंची से ये खुलता है। तो उल्टा जैसे नॉर्मल नट खुलता है वैसे ये वाला खुलेगा। थोड़ा जंग रहता है तो आपको थोड़ा ठोकना होगा या फिर अच्छे से पकड़ना होगा। तो चलिए मैं इसको अच्छे से खोल लेता हूँ। जैसे देख सकते हो खुल चुका है, मतलब ज़्यादा भी जंग नहीं है, मीडियम जंग है, इसलिए खुल गया, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत क्रिएट करता है ये वाला नट। खुल गया। खुलने का दोस्तों एम्पेलर को भी आपको दोस्तों इसे घुमाना है, तो एम्पेलर भी खुल जाएगा। एक हाथ में ऐसे रोटर को पकड़ना है और एक हाथ में आपको एम्पेलर को घुमाना है। तो ऐसे खाली हाथ में तो नहीं होगा, आपको ऐसे कपड़े के थ्रू पकड़ना है। पकड़ने के बाद दोस्तों इसे आपको जोर से घुमाना है तो ये खुल जाएगा। तो आपको दोस्तों इसे मतलब थोड़ा अच्छे से कोशिश करना है। कोशिश करने के बाद दोस्तों ये वाला जो कि आपका खुल जाएगा इजीली। खोलने के बाद हाथ से थोड़ा इसे खोल दीजिए तो ये वाला ऑटोमेटिक बाहर निकल आ जाएगा। तो देख सकते हो एम्पेलर भी खुल चुका है। ये चीज़ दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी दोस्तों हमें जो कि इसका वाटर सील को निकालना है, तो सिंपल सा स्क्रू ड्राइवर की मदद से दो स्क्रू ड्राइवर दो तरफ आपको इसे फंसाना है, तो दोस्तों ऑटोमेटिक खुल जाएगा। जैसे दोनों स्क्रू ड्राइवर से इसे आपको फंसा लेना है। तो सिंपल सा खुल गया। खुलने का दोस्तों ये ऑटोमेटिक अभी ऐसे उल्टा ठोकोगे तो बेयरिंग मतलब जो कि इधर ये खुल जाएगा। तो मैं इसको ठोकता हूँ, ये इसका जो कि वाटर जो सील निकल चुका है, ये खुल गया। और एक बार तो दोस्तों थोड़ा टाइट है तो यहाँ पे हथौड़ी की मदद से ठोकना होगा, इसे मैं पकड़ता हूँ तो ये खुल गया है। तो यहाँ पे देख सकते हो जो कि हमारा बेयरिंग, तो बेयरिंग को जैसे कि हमें यहाँ पे चेंज करना है तो स्टोर को हम निकाल लेते हैं तो बेयरिंग चेंज करने में आसानी हो जाएगा। इसको दोस्तों बेयरिंग को इसे उल्टा करना है। उसके बाद दोस्तों हमें एक शाफ्ट ले लेना है। सिंपल सा हमने कूलर का शाफ्ट ले लिया हूँ, इसे उल्टा करके आपको ठोकना है, ठोको तो ऑटोमेटिक जो कि इसका बेयरिंग बाहर आ जाएगा। रुको रुको, यहाँ पे जो कि आने लग गया, जो कि अभी अटक रहा है, तो हम थोड़ा इसे टेढ़ा करके एक बार ठोकते तो निकल आ जाएगा। तो ये देख सकते हो बेयरिंग निकल चुका है। सो ये है हमारा पुराना बेयरिंग कि इसका हाल देख सकते हो। सो बेयरिंग को दोस्तों चेंज करने से पहले आपको एक चीज़ ध्यान देना पड़ेगा, जो कि बेयरिंग कौन सा लगा हुआ है पुराना वाला। तो बेयरिंग का दोस्तों नंबर है 6202 इसका नंबर, तो हम जो कि नया लगाएंगे 6202 का एक बेयरिंग। सो ये रहा हमारा बेयरिंग 6202 का। तो हम इसको पन्नी को फाड़ के लगाओ, तो हम इसको अभी लगाएंगे दोस्तों HCH company का है। तो हम इसको दोस्तों लगाकर चार्जिंग मिला के 250 200 ऐसे हम लेते हैं, क्योंकि पंप सेट खोलना पड़ रहा है। तो इसके अंदर दोस्तों जो कि हम रिसीबॉन्ड लगाएंगे, इसके अंदर एक रबर सील भी रहता है, वो भी खत्म हो जाता है तो वो भी लगाना पड़ता है। तो सिंपल सा इसे आपको लगा देना है। लगाने के बाद दोस्तों आपको इसको ऊपर इसे आपको रोटर को इसे आपको बैठाना है। तो सिंपल सा इसे आप नीचे सपोर्ट भी लगा सकते हो, तो आपको अच्छे से ये जो कि बैठने लग जाएगा। जैसे कि हम नीचे हम इस टाइप पे सपोर्ट लगाते हैं, अब इसके ऊपर हम रखेंगे सपोर्ट के ऊपर इसे हम डायरेक्ट इसको रखेंगे, अभी हम इसको दबाएंगे तो ये दोस्तों ऑटोमेटिक जो कि बेयरिंग अपनी जगह पे, मतलब शाफ्ट अपनी जगह पे आ जाएगा। सो यहाँ पे देख सकते हो फाइनली आ चुका है। यहाँ पे दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, इसका जो कि वाटर सील को दोबारा से लगाएंगे। तो इसको हम हटा देते हैं, इसको पकड़ो, इसके अंदर इसका वाटर सील लगाएंगे। वाटर सील उल्टा लगा रहे हो आप। वाटर सील दोस्तों आपको मैं अभी दिखा देता हूँ कैसे इसका सीधा साइड एंड कैसे उल्टा साइड। ये प्लेन पार्ट्स है, ये सीधा है, यार जो स्टेप वाला है दोस्तों उल्टा है, मतलब इसको पीछे के साइड इसे आपको लगाना है, ठीक है। एंड ये दोस्तों लग गया। अभी हम दोस्तों क्या करेंगे, ऊपर का ये जो बेस है ना इसको भी हम चेंज करेंगे, क्योंकि ये भी जोंग है, ये भी उतना अच्छे से शायद से काम नहीं करेगा, तो हम इसको रिप्लेस करेंगे। तो ये वाला हमारे पास पुराना वाला भी है, नया वाला भी है, तो हम एक लगा लेते हैं पुराना वाला, क्योंकि इसका हम प्राइस नहीं लेंगे। सो ये रहा, हमने जो कि एक पुराना वाला लेके आ चुका हूँ, जिसे ये वाला दोस्तों मतलब ये वाला मोटर के अंदर यही वाला सील लगता है, तो शायद से उनके पास नहीं था इससे पहले, तो वो चेंज हो चुका था। तो हम इसको अभी इसको लगा रहे हैं दोस्तों। एक तो सील जैसे कि नॉर्मली लग गया, जो कि उतना अच्छे से नहीं जा रहा है, यानी शाफ्ट घिसा हुआ है या फिर शाफ्ट अपनी जगह पे अच्छे से नहीं आ पाया है, तो इनमें से दो फॉल्ट हो सकता है। तो मैं देखता हूँ क्या फॉल्ट है। तो शाफ्ट दोस्तों घिसा हुआ है इसलिए जो कि ये नहीं लग रहा है, तो इसको पकड़ो। तो हमें दोस्तों यही वाला लगाना पड़ेगा क्योंकि इसका शाफ्ट के अंदर ही फॉल्ट है। तो चलिए इसको हम लगा देते हैं।
थोड़ा अच्छे से इसको दबाना है, तो मैं दबा देता हूँ अच्छे से, दबाओ। हमने जो कि इसको दबा दिया हूँ। दबाने के बाद दोस्तों इसका सिंपल सा एम्पेलर को दोबारा से इसको लगा देना है। तो एम्पेलर कैसे फिटिंग हुआ तो आपको देखना चाहिए। तो सिंपल सा हमें पता है जो कि इधर घिस रहा था, तो ये दोस्तों ऊपर पार्ट है एंड दोस्तों नीचे का पार्ट है। तो हम इसको सिंपल से टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद दोस्तों इसका जो कि नट है इसको अच्छे से थोड़ा टाइट कर देना है, कपड़े की मदद से पकड़ के इसको कर देता हूँ टाइट। या टाइट हो गया। अभी हम जो कि इसका नट है एक जो कि 13 नंबर का नट, इसको भी कर देते हैं हम टाइट। तो हमारा जो कि एम्पेलर लग जाएगा। उसका दोस्तों इसको दोबारा से फिटिंग करना है। फिटिंग करने से पहले दोस्तों हम यहाँ पे थोड़ा बॉन्ड लगाएंगे। तो इसका नाम है ऋषि बॉन्ड। तो ये वाला मिलता है जो कि बड़ा वाला पैकेट, मतलब ये इस टाइप का 50 रुपया, एंड इससे छोटा वाला भी है जो कि 20-25 रुपये में आपको मिल जाएगा मार्केट में। तो चलिए हम इसको बॉन्ड है जैसे कि पहले लगा हुआ था, तो मेरे दुकान का ही कलर का है जो कि मेरे दुकान से नहीं बना है बट अदर जगह से जो कि लगा हुआ है। चलिए हम इसको ही लगा देते हैं, ठीक है। सिंपल सा जो कि इसके चारों ओर जो कि आपको इस टाइप के जो कि ऋषि बॉन्ड लगा देना है, तो हम लगा देते हैं। उसका दोस्तों इसके अंदर हम फिटिंग करेंगे। सो सिंपल सा जो कि इसके अंदर लग गया। अभी दोस्तों हम इसको इसके ऊपर इसका कवर को फिटिंग करना है। लगाओ इसको। ये दोस्तों इसका नीचे का पोर्शन है जो कि यहाँ पे होल सब देख सकते हो। अब इसको ऐसे मैचिंग करके उसके बाद इसको नट को टाइट कर देना है, इसका तीनों नट को। तो चलिए हम इसका जो कि जैसे जैसे हम इसका नट खोले थे ना वैसे वैसे हम इसको टाइट कर देना है। तो यहाँ पे सिंपल से इसका 8 नंबर रेंज से इसको टाइट कर देते हैं। सिंपल सा तीनों नट टाइट हो चुका है। अभी हम दोस्तों इसको दोबारा से इसे चेक करेंगे पहले जैसे साउंड हो रहा है या नहीं। सो यहाँ पे देख सकते हो कोई भी वैसे साउंड नहीं है, जो कि एकदम जीरो साउंड हो चुका है। और अप एंड डाउन में प्ले भी वो कोई से नहीं है इसके अंदर। मैं इसे आपको हिलाकर भी दिखाता हूँ, कोई भी जो कि साउंड एंड प्ले नहीं है। अभी हम दोस्तों इसको फिटिंग करने का टाइम आ चुका है। तो फिटिंग एकदम ईजिली जल्दी फास्ट फास्ट हो जाएगा। इसे आपको उल्टा करना है, इसे पीछे का कवर जैसे लगा हुआ था वैसे आपको इसके अंदर ऐसे बस फंसाना है। एंड यहाँ पे होल्स को होल्स आपको बस मैचिंग करना है, ठीक है। मैचिंग करके इसको नट को आप इसको टाइट कर सकते हो। तो सिंपल सा जैसे हम मैच खोले थे वैसे हम इसको लगा देते हैं। तो इसका तीनों नट टाइट करने से बाद दोस्तों ये दोस्तों फिटिंग हो जाएगा। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे और आवाज़ भी आपको सुनाएंगे, ठीक है। इसका बेरिंग का आवाज़ कम हुआ, मतलब जो कि इसका नॉइज़ कम हो गया या फिर नॉइज़ नहीं कम हुआ। तो सिंपल से हम तीनों नट को फटाफट करते हैं टाइट। सो अभी हम दोस्तों जो कि मोटर फिटिंग हो चुका है, इसके अंदर पंप के अंदर पानी डालेंगे। हम ये भी चेक करेंगे इसका मतलब जो कि पंप सेट ख़राब है, मतलब वाटर सील सही है या फिर ख़राब है। मतलब क्या हम जो इसके अंदर जो कि वाटर सील चेंज करने की कोशिश किए थे तो शायद ख़राब होगा या नहीं, तो मैं इधर बंद कर देता हूँ हाथ के थ्रू, ठीक है। अभी इसके अंदर पानी जो कि फुल हो रहा है, अभी हो जाएगा इतने में। अभी दोस्तों हम इसको डायरेक्ट चेक हो जाएगा। अभी हम इसको चेक करेंगे डायरेक्ट, इसके अंदर हाथ पकड़ो तो पानी जैसे कि वहाँ पे अभी हाथ हटाओ पानी निकल रहा है, तो इसको हम बंद कर देते हैं। अभी हम इसको डायरेक्ट लगाएंगे बिजली के अंदर, तो शॉक तो नहीं लगेगा, ठीक है। एंड पानी यदि यहाँ पे देख सकते हो जो कि वो फुटबॉल के मतलब जो कि वाटर सील खराब होगा तो यहाँ से पानी टपकेगा, जो कि फिलहाल तो नहीं टपक रहा है। चालू करने के बाद ही ये शियर होता है। तो चले हम करते हैं इसको चालू। तो पिचक रहा है तो अच्छे से नहीं पकड़ पा रहा है इसलिए गीला हो गया। तो चलिए हम दोबारा से इसको ऑफ कर देते हैं, दोबारा से करते हैं चालू, ठीक है। तो दोबारा से चालू हो चुका है। अभी मोटर का दोस्तों अभी फिलहाल फुल प्रेशर चल रहा है, तो यहाँ पे पानी भी जैसे देख सकते हो कोई भी लीकेजेस नहीं हो रहा है। तो कैमरा उतना फोकस नहीं है, तो सॉरी। एंड मोटर का आवाज़ दोस्तों अभी आप सुन सकते हो, हाथ हटाओ और पानी निकलेगा, देखना देख तो पानी है इसके अंदर, बट फिर भी हमें ये मोटर उल्टा चल रहा है तो इसको सीधा भी घुमाना है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो जो जैसे कि इसके अंदर फॉल्ट मतलब वाटर सील भी सही है एंड आवाज़ भी कम हो चुका है। अभी दोस्तों हमें इसको यदि सीधा घुमाना है ना तो हमें जो कि इसका स्टार्टिंग वाला वायर चेंज करना है। तो इसके अंदर से सिंपल सा स्टार्टिंग वाला वायर कौन सा है हमें पता करने के लिए हम तो डायरेक्टली स्लिप्स के साथ कनेक्शन कर दिया, मतलब कि बाहर निकल दिया। तो इसके अंदर से जैसे इस पतला वाला वायर स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग का वायर एक्सचेंज कर देने से ये दोस्तों सीधा घूमने लग जाएगा। सो I hope दोस्तों मैं आपको बता दिया हूँ बेयरिंग को कैसे चेंज करना है एंड बेयरिंग को चेंज करने में क्या क्या चीज़ आपको ध्यान देना चाहिए एंड कितना कॉस्ट आएगा, सब कुछ बता दिया हूँ इस वीडियो के अंदर। आपको यदि इसी टाइप से वीडियो देखना है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए दिल से thank you so much.